दोस्तों बहुत बहुत सोगते आप सभी का एक बार फिर से जियां दोस्तों आज पुरे दिन की कई महत्पूर और बड़ी खबरे निकल कर सामने आ रही हैं जानेंगे सभी खबरों को विस्तार से तो दोस्तों खबरों में आगे बढ़ने से पहले वीजियो को एक प्यार बड़ा लाइज जरू कर दें और ताजा खबरों को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरू करें तो देखते हैं पहली बड़ी खबर क्या निकल कर आ रही है दोस्तों आज की पहली बड़ी खबर बता दे कि बाज नहीं आ रहा चीन एलेसी पर साथ आठ गाडियों के साथ फिर से घुसपैट की कोशिश है भारती सेना ने खदेडा जिया आपको बता दे हैं कि वास्तविक में अंतरल रेखा एलेसी पर चीन अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा प्रपंदा जून को हुए हिंसक जड़ब के बाद से तनाओ के स्थिती है और इस बीच काफी भारती सुरक्षा बलों ने भी किसी भी घुसपैट को रोकने के लिए एहतियाती तैनाती की सैनिकों के साथ भारती सेना के वहनों को देख कर चीनी वहन काफिला वापस अपने ठीकानों की ओर लोड गया भारती सुरक्षा बल एलेसी के साथ साथ किसी भी छेतर में चीनियों दोरा किसी भी तरह की घुसपैट को रोकने के लिए हाई अलर्ट पर है और वे एंगली कबं बता दे कि मानन निर्मित आपदा के लिए भगवान को दोश मत दो पीच इतम्बरम ने निर्मला सीता रमर्ण पर बोला हमला मंगलवार को मोधी सरकार की विद्मंति निर्मला सीता रमर्ण के Act of God वाले बयान पर तीखी प्रती करया दिया उन्होंने कहा कि मान और निर्मित आपदा के लिए भगवान को दोश ना दें बता दें कि पिछले सप्ता वितमंदि निर्मला सीतरमन ने 41 वे GST काउंसिलिंग बैठक के दुरान देश की अर्थ वेवस्ता पर कोरोना वायरस के प्रभावों की चर्चा करते वे महामारी को एक्ट ऑफ गौड बताया था कॉंग्रस समेत कई विरोधी दलों ने निर्मला सीतरमन की स्टिपणी परमोधी सरकार को घेरा है और कुछ नियूज में नियूज अजेंसी में इंटर्विव में पूरी वितमंत्री पीचे तंबरम ने जीडिपी में 23 प्रतिशत की गरावट के एक दिन बाद उन्होंने भारत में अब तक के रिकॉर्ड सबसे कम आर्थिक गरावट का संकेत दिया है और वे एकली कपने करके एकी जीडिपी मौफजे को लेकर गैर बीजेपी राज्यों के साथ आमादी पार्टी ने मिलाया सुर में सुर केंद के विकल्पो को किया खारिज जहां बात करें कि दिली सरकार ने पशिमंगाल, पंजाब, चितिसगर, केरल वा तेलंगाना के सुर में सुर मिलाते हुए जेस्टी काउंसलिंग की बैठक में केंद सरकार द्वारा दिये गए विकल्पो को खारिच कर दिया है इसके साथ ही कोरोना के कारल बिगड़ी अर्थवेस्था को सुधार ने के उपायों पर दिली के उपमुकमंत्री और वित्मंत्री मनीश शोदिया ने इन पांच राज़ों के वित्मंत्री के साथ चर्चा की है दिली सरकार की वितमंत्राली के अनुसार वर्ष 2020 और 21 में राजस में 2.3 लाग करोन रुपए के नुकसान की आशंका है और वे इंगली बड़ी ख़ब निकल करा रही है जिसमें इलहाबाद हाई कोर्ट का आदेश है कि डॉक्टर कफिल खान को तुरंत रहा करे NSA लगाना गेर कानूनी जिहाब को बता दे कि नागरिकता संशुदन कानून और NRC को लेकर भड़काओ भाशर देने के आरोप में पिछले कई महीनों से जेल में बंद डॉक्टर कफिल खान जल्द रहा होंगे मंगलवार को इलाबाद हाई कोट ने डॉक्टर कफिल खान को तुरंत रहा करने के आदेश दी है मालुमों कि डॉक्टर कफिल पर NSA के तहत कारवाई की गई थी जिसे कोट में कफिल खान के परिजनों दोरा चुनौती दिया गया था पिछले कई महिनों से मत्रा जेल में बंद डॉक्टर कफिल खान के मामले में फैसला सुनाते हुए इलाबाद हाई कोट ने कहा कि अलिगर्ड डीम की ओर से 13 फरवरी 2020 को पारित आदेश NSA की कारवाई गयर कानूनी है कफिल खान को हिरासत में लेने की अवदी का विस्तार भी अवैद है डॉक्टर कफिल खान को तुरंत रहा करने का आदेश जारी किया जाता है बदादे की गुरकपूर बी-ा-डी मेडिकल कॉलिज के प्रवक्तर डॉक्टर कफिल खान को जिसे कोट ने गयर कानूनी करार दिया है उलेकनी है कि पिछले करीब 6 महीने से NSA के तहट कफिल खान यूपी के मतुरा जेल में बंद है और वह एकली कबर बतादे कि पूर्व राश्पती परणा मुखर जी के निधन से दुखी डोनाल ट्रम बोले भारत ने एक महान नेता को खो दिया जी आपको दादे कि दिल्ली के आर्मी अस्पताल में लंबे समय से भरती देश के पूर्व राश्पती परणा मुखर जी के निधन के बाद उनका पूरे राज की सम्मान के साथ अंतिम संसकार किया गया परणा मुखर जी को मंगलवार की दुबहर दो बजे लोधी रोड इस्तित शाओदाह ग्रह में राज की सम्मान के साथ विदाई दी गई परणा मुखर जी के रूप में एक दिगज निता खूने के बाद सिर्फ भारत में ही नहीं बलकि विदेशों में भी लोग शोका कुल हैं और परणाबदा के निधन पर अमेरिकी राश्पती डोनाल टर्म ने भी शोक व्यक्त किया है आपको बताता है अमेरिकी राश्पती डोनाल टर्म ने कहा कि मुझे भारत के पूर्वर राश्पती प्रणामुखर जी के निधन के बारे में जानकर दुख हुआ भारत अपने महान निता को खोने का शोक मना रहा है मैं उनके परिवार और भा राश्पती व्लादी पुतिन समेत कई नेताओं ने अपनी शद्धांजली दी है और अगली खबर बताती कि कोरोना संकट की बीच मद्धिप्रदेश में अभी भावकों को रहत सिर्फ ट्यूशन फीज ही वसूल सकेंगे निजी स्कूल जी हम बात करें कि कोरोना महमारी के चलते निजी स्कूलों में बच्चों की फीज को लेकर अभी भावक अभी आसमंजस में हैं क्यूंकि कोरोना के चलते हुए लॉक्डॉण में स्कूलों भी बंद रहे हैं जबकि स्कूल प्रबंदन ऑनलाइन क्लास के नाम पर फीज वसूलना चाह रहे हैं अब इस मामले मे जबरगपुर हाई कोट ने बड़ा फैसला दिया है आपको बता दे कोट के आदेश के मुताबिक कोरोना काल में निजी स्कूल सिर्फ टूशन फीज ही नहीं वसूल सकेंगे इतना ही नहीं स्कूल संचालक इस दौरान टूशन फीज बढ़ा भी नहीं सकते हैं लॉक्डॉ प्रबंदा ने ऑनलाइन क्लास का हवाला देते वे पूरी फीज वसूलना चाह रहे थे इसी बीच को लेकर इस बात को लेकर अभीभावकों की ओर से नयाले का दर्वाजा खटकटाए गया यह आचिका पर लंबी सुनवाई के बाद फिलहाल अंतरिम फैसला कोट ने दिया है मामले में अगली सुनवाई 10 सेतंबर को होगी और इस दिन मामले में विस्तत आदे जारी होने की उम्मीद है और अगली बड़ी खबर मताते कि मोधी सरकार पर बरसे सुपरमुनियम स्वामी शी जिन्पिंग के साथ 18 मुलाकातों की दिलाई याद जहें आपको बता दे कि भारत चीन के साथ सीमा विवाद के बाद एक बाद फिर से चीनी सैनिकों ने घुसपैट की कोशिश की है पैंकोंग जील इलाके में चीन के सैनिकों ने घुसपैट की हरकत की जिसका मूतोर जवाब भारती सैनिकों ने दिया सीमा विवाद के बाद दोनों देशों की 20 तनाव की स्थिटी बनी हुई है, जिसके बाद से दोनों देशों की बीच कई दोर की बादऀ जारी है, लेकिन बादशीत के बावजूद भी चीन अपकी हरकतों से बाद नहीं आ रहा है आपुदादे चीनी साहन को की इस हरकत के बाद विजेपी राजसभा सांसा सुबर्मिरिम स्वामी ने अपनी सरकार पर निशाना साहा देते हुए सरकार को चीनी राष्टपती शी जिन्पिंग के साथ 18 मुलाकातों को याद दिलाया और लिखा कि तमाम मुलाकात के बाद भी चीनी सरकार ने भारती निताओं की कद्रिन नहीं की सुपरमर्यम स्वामी ने अपनी ही सरकार पर सवाल उठाते वे ट्वीट कर लिखा कि भारा सरकार को चीन के खिलाफ का ठोर रवया अपनाना चाहिए तो दोसो आप लोगों क्या लगता है जिसरके सरकार सुपरमर्यम स्वामी ने अपनी ही पार्टी पर सवाल खड़ा किया है तो क्या उनका कहना सही है और उनकी पार्टी को इसका पालन करना चाहिए आप अपना सुझाओ कमिन बॉक्स में जरूर दे बरते बगली खबर की ओर और वे एकली खबर मता दे के अलक चाहर में सरकार का बड़ा एलान पट्री पर जल्द दोड़ेगी सौ से अधिक और विशेज ट्रेने जिहां बात करें के अलक चाहर में आर्थी विश्ता को और ज्यादा खोल दिया गया है आर्थी गतीवीदिया तेज होने से श्रमको की मांग बढ़ने लगी है खास कर और दोगिक शहरों में लेकिन आवागमन के साधुनों के अभाव में व्यवसाई गतीवीदिया तेजी से पट्री पर लोटती नजर आ रही है इसको ध्यान में रखते हुए अब रेलवे ने 100 से अधिक विशेस ट्रेनों को जल्द पट्री पर वापस लाने का फैसला किया है रेल मंतराले के पर वक्ता ने कहा कि यात्रों की सुविधाओं को देखते हुए और अधिक ट्रेन चलाने की योजना बनाई जा रही है जिन राजों से ट्रेने चलनी है और जिन राजों को जानी है उनसे ट्रेनों के संचालन को लेका संपर्क किया जा रहा है राज्यों की मंजूरी मिलने के बाद अतरिक्त स्पेशल ट्रेनेज चलाने की घोशना की जाएगी हाला कि प्रवक्ता ने ये नहीं बताया कि और कितने ट्रेनेज चलाई जाएगी लेकिन सूतरों के मताबिक इनकी संक्या सौ से अधिक हो सकती है तो दोस्कों खबरों आगे पढ़ने से पहले जालने थे आज के माइन को इसके सवाल को आज का सवाल आपको बताना है कि मैंनमार की राजधानी कहा है इसका जवाब आपको वीडियो निचे कमेंट बॉक्स में देना है और सही जवाब देने वालों को रेंडमनिस लेकर जाएगा और वो जी सकते एक बंपर प्रूशकार तो बढ़ते व अगली खबर की ओर और वे अगली खबर मतादे जिसमें जीडिपी में गिरावट पर कॉंग्रस ने मोधी सरकार को घेरा कहा अर्थिवस्ता की बरबादी नोडबंदी से शुरू हुई थी जैब को दादे कि जीडिपी विकास दर में भारी गिरावट को लेकर कॉंग्रस से पूरवद्धिक्ष राहूल गांदी ने मंगलवार को सरकार पन निशाना साधा और दावा किया कि अर्थिवस्ता की बरबादी नोडबंदी से शुरू हुई थी और उसके बास से एक के बाद एक गलत नीतियां अपनाई गई उन्होंने ट्वीट किया कि GDP 23.9% हो गई देश की अर्थवस्ता की बरबादी नोडबंदी से शुरू हुई थी तब से सरकार ने एक के बाद एक गलत नीतियों को लाइन लगा दिया कॉंगरस महा सचीव प्रेंका गांदी ने आरूप लगाए कि सरकार ने देश की अर्थवस्ता डुबो दी उन्होंने ट्वीट किया कि आज से 6 महा पहले राहूल गांदी जी ने आर्थिक सुनामी आने की बाद बोली थी कोरोना संकट के दुरान हाथी के दाथ दिखाने जैसा एक पैकेज घोशित हुआ मगर आज इस्तिती देखिए जीडीपी 3.9 प्रतिशत तक गिर गई भाजबा सरकार ने अर्थवस्ता को डुबो दिया कॉंगर्स पार्टी के मुख परवक्तार अर्दीप सुर्जेलावाला ने कहा कि मोदी जी आप तो मान लीजिए कि जिसे आपने मास्टर स्टॉक कहा वास्तों में वो डिजास्टर स्टॉक थे नोडबंदी घलत GST और देश बंदी ताला बंदी उलेखनी है कि COVID-19 संकट की बीच देश की अर्थवस्ता में चालू वितवर्ष दोहजार बीस और इकिस की अप्रेल जून तिमाही में तेश द.9 पृतिशत की भारी गिरावट आई है और वह अगली खबर में जा लेते हैं कि आए देश बंदी में कोरोना संक्रमल के ताज़ा हाला देश में कोरोना संक्रमल का आकड़ा 37 लाग के करीब पिछले 24 गंडे में 79,921 नए मामले सामने आए हैं आपको दादे चीन के वहान शहर में शुरू हुआ कोरोना वायरस सकाहर अब देश भर में दिन बर दिन बढ़ता ही जा रहा है देश में इस वायरस संक्रमल की संक्या 36,87,000 के पार पहुँच गई है हलाकि इन में से 65,434 लोगों की जान भी जा चुकी है देश में अभी तक 7,84,540 एक्टिव केस हैं तो दोस्तो खबर में आगब बने से पहले एक बार फिर से आपको याद दिला दे कि अगर आपने अभी तक है वीजियो को लाइक नहीं के तो जल्दी से वीजियो को लाइक कर दे क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही महत्पूर होता है और अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और बेल के बटन को भी जरूर हीट कर दें और हमारी पूरी नियूस को जाने के लिए वीजियो को लाइस्ट तक जरूर देखें बढ़ते हैं बगले ख़बर क्यों और हमें एकली खबर बता दे कि मंदी, बेरोजगारी, सूखा या फिर भुकमरी 2019 में हर रोज 381 लोगों ने की खुदकशी 50 परतिशत के सिर्फ 5 सूबों से NCRB डेटा में खुला सा जिहां आपको बता दे कि राष्ट अपराद रिकॉर्ड ब्यूरो NCRB के आकडो के अनुसार भारत में 2019 में हर दिन औस सतम 381 लोगों ने आत्म हत्या की और इस तरह पूरे साल में कुल 1,49,123 लोगों ने खुदकुशी की है आकडो के अनुसार 2018 के मकाबले 2019 में आत्म हत्या के मामले में 3.4 परतिशत की वरिद्धी हुई है पिछले साल जहां 1,49,123 लोगों ने आत्म हत्या की वहीं 2018 में 1,34,516 और 2017 में 1,29,887 लोगों ने अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली है के इंद्रिग्रह मंताले के तहट काम करने वाले NCRB के आकडो के अनुसार 2019 में शहरों में आत्म हत्या की दर 13.9 परतिशत पूरे भारत में आत्म हत्या की दर 10.4 परतिशत से अधिक थी आकडो के अनुसार 2019 में आत्म हत्या के मामले में 53.6 परतिशत लोगों ने फासी लगा कर जान दी और वहीं जहर खाकर 25.8 परतिशत लोगों ने अपनी जीवन समाप्त किया 5.2% लोगों ने पानी में डूप कर आत्म धा किया तो 3.8% लोगों ने आत्म धा किया अब अगले का पर मताद है कि लोन मोराटोरियम की सुवीदा हुई खत्म सरकार बोली मुश्किल में फसे लोगों को मिल सकती है दो साल तक राहत जाने क्या है तरीका जी हम बात करें कि लोगडॉन से पैदा हुए आतिक संकर से कर्जदारों को रहात देने के लिए RBI के ओर से घोशित मोराटोरियम की अवदी 31 अगस्त को समाब तो हो गई है अब आज से बैंकों के बकाय लोन की किष्टे कर्जदारों को उत्ता है समय पर चुकानी होगी हाला कि अभी ऐसे तमाम कर्जदारक हैं जिनकी आर्थी किस्ति ठीक नहीं है और रोजगार के अफसर छीनने के चलते परिशानी बढ़ गई है ऐसे ग्रहकों को बैंकों की ओर से अब भी मोराटोरियम जैसी सुविधा मिल सकती है इन में EMI पेमेंट्स की रिशेडूल्स करना ब्याच की अदाईगी में राहत और दो साल तक के लिए मोराटोरियम के विस्तार जैसे सुविधा शामिल है दरसल आपका बैंक आपसे बाचीत करेगा और बताएगा कि आपको अपनी EMI का भुगतान कैसे करना चाहिए ग्रहक यदि लोन की रिस्ट्रक्चरिंग चाहते हैं तो उन्हें फिर इसके लिए बैंक को खिल लिखना होगा हाला कि यदि आप अपनी EMI चुका सकते हैं तो आपको ऐसा करना चाहिए और किसी भी पुनागठन योजना से बचना चाहिए इसकी वज़े यह है कि किस्टों के स्थगन की अवधी में भी लोन पर ब्याज जारी रहता है जिसे आपको स्थगन की अवधी समाप्त होने के बाद आदा करना होगा इस भी स्थगन अवधी के लिए ब्याज माफी की मांग करते हुए अपने सुनवाई फिर से शुरू करेगा शीर्स कोर्ट ब्याज पर ब्याज के मसले पर भी बात करेगा जो की अधिस्थगन लेने वाले उधार करताओं को भुकतान करना होगा इससे पूर्व शीर्स अदालत ने टिपने की थी कि ब्याज पर ब्याज वसूलने की कोई वज़ा नहीं बनती और वह एकली कपन बता दे हैं कि बार बारी से डूबे MP गुजरात के कई लाके आदे हिंदुस्तान पर आस्मानी आफत जहां बात कर रहे हैं कि मौसंद विभाग के पुर्वनवान के मताबिक राय लसीमा आंधर प्रदेश करनाटक तमिलनाडू पनुचेरी केरल पंजाब पुर्वी राजिस्थान बिहार पशिमंगार सिकीम असम मेगाले अरुनाचर प्रदेश नाकलैन मनीपूर मिजोरब और त्रिपुरा के दूर दरास के इलाकों में भी भारी बारिश हो सकती है तो दोस्तों ये थी अब तक की सबी बड़ी खबरों की अपडेट्स तोड़े ब्रेकिंग नियूज और लेटेस्ट खबरों को देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर कर लें वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कर दें अपने दोस्तों और रिलेटिव के साथ तो दोस्तों फिर मिलेंगे काम की खबरों और सरकारी योजनाओं की एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धो मिवाद दोस्तों